हरे कृष्णा राधे राधे वरिंदा देवी दासी के चैनल में आप सबका स्वागत है आज हम दिल्दी के रहने वाली बीना जस्वाल और उनके पती मंजित सिंग जस्वाल के जीवन की एक सच्ची घटना लेकर आ गया है जो घटना को सुनकर आपके भी रॉंग्टे खरे हो जाएंगे आप भी सोच में पर जाएंगे इस वर कैसे कैसे अपने भक्त के साथ लीला करते हैं जब ब्रिंदावन दर्शन में जाकर इनका ATM में कार्ड फस गया तब सारी उमीद इन्होंने छोड़ दी थी कार्ड की तब ही एक साउला सलोना सा लड़का वहां आकर एक जटके में इन लोगों का प्राब्लेम सॉल्ब कर दिया लेकिन कौन था वो यही आज की घटना है तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं आसा है आप सबको बहुत अच्छा लगेगा लेट स्टार्ट दिल्ली में रहने वाली वीना जी, CRPF में नौकरी करती थी और दो शाल हुआ उन्होंने BRS जोईन किया है इनका बेटा Air Force में नौकरी करते हैं और तभी नौकरी के कारण से उसे हिमाचल जाना पड़ा था वही से उनके बेटे ने एक लड़ो गोपाल जी का बिग्रह घर पर लेकर आया था लेकिन बीना जी ने हमसे कहा सर्विस करने के कारण वो हमेशा बहुत साथा बिजी रहती थी और लड़ो गोपाल जी के बारे में उन्हें इतना कुछ पता नहीं था इसलिए वो जनमास टोमी को ही लड़ो गोपाल जी को बाहर लेकर आती थी उनका पूजा करती थी और फिर से उन्हें सोकेस में रग दिया करती थी तब सर्विस भी चल रहा था बच्चे भी बहुत छोटे छोटे थे इसलिए लड़ो गोपाल जी के बारे में उन्हें उतना कुछ पता भी नहीं था 2020 की बात है उन्होंने हमसे कहा उनकी परोसी ने एक नया नया लड़ो गोपाल जी लिया था अब उनके परोसी को लड़ो गोपाल जी का सारा नियम पता था उन्हें कही जाना था इसलिए उनके परोसी ने बीना जी को अपने लड़ो गोपाल जी को दिया और बीना जी को लड़ो गोपाल जी का सारा स्रेबा प्रोसेस समझा दिया अच्छे से तब बीना जी घर पर थी तो लड़ू गोपाल जी के सेबा के लिए उन्हें बिलकुल भी प्रॉब्लम नहीं हुआ वो बड़े ही प्यार से उन अपने परोसी के लड़ू गोपाल जी को सेबा करने लगी और तब ही उनके दिमाग में आया अरे हमारे घर पर भी तो लड़ू गोपाल जी है इन्हें भी तो हम सेबा कर सकते हैं तब उन्होंने अपने लड़ू गोपाल जी को भी अपने परोसी के लड़ू गोपाल जी के साथ सेबा करने लगी क्योंकि उन्होंने और भी कहा परोशी के लड़ू गोपाल जी का सेवा प्रोसेस से उन्हें बहुत अच्छा लगता था उन्हें सेवा करकर उन्हें लगा हमारे लड़ू गोपाल जी को भी हमें सेवा करना चाहिए यही सोचकर उन्होंने अपने लड़ू गोपाल जी को भी सेवा करना शुरू किया अपने लड़ू गोपाल जी को सेवा करते करते उनके दिल में आया कि लड़ू गोपाल जी के लिए हम एक राधारानी मतलब राधो लेकर आएंगी उन्हें वो प्यार से राधो कहकर पुकारती है और जन्मास्टमी के दिन वो अपने लड़ू बाबू के लिए एक प्यारा सा राधारानी मतलब राधो को लेकर आई और तभी से दोनों को सेवा करने लगी और पूजा करने लगी लड़ू को और राधों को सेभा करते करते उन्हें लगा कि हमारे पास अगर एक बड़ा सा लड़ू गोपाल जी होता तो कितना अच्छा होता हम बहुत ही अच्छे से उन्हें सजा पाते सिंगार कर पाते और कहते हैं न अगर भक्त दिल से अपने भगवान को बुलाए तो भगवान कभी दूर नहीं रह सकते ऐसे ही उनके पती को दो दिन के लिए चुट्टी लेना पड़ा थोड़ी तबियत खराब थी इसलिए दो दिन का चुट्टी था ये देखकर बीना जी की बेटी ने कहा ममा पपा आप दोनों जाकर प्रिंदावन दर्शन करके आओ ये सु बीना जी को बहुत अच्छा भी लगा क्यूंकि वो अपने लिए बड़े से लड़ू गोपाल जी लेना चाहती थी तो कोई भी प्लैन नहीं था बस ऐसे ही दोनों पती-पत्नी चले गए ब्रिंदावन का दर्शन करनी उन्होंने हमसे और भी कहा उन्होंने कहा जब वो ब संत और भले लोगों का ही भक्त लोगों का ही दर्शन कर रही है उन्होंने अपने पती से इस बारे में बताया तो उनके पती ने उनसे कहा देखो आपके मन में हमीशा लड़ू गोपाल जी का चिंता रहता है इसलिए ब्रिंदावन आते बख्त आप बस संत लोगों को ही द कहा हम ब्रिंदावन दर्शन कर रहे थे बस बाशु को लेना ही बाकी था लेकिन हम और भी दो चार दिन यहां रहने वाले थे इसलिए हमने सोचा बाशु को कुछ दिन बाद ही ले लेंगे दूसरे दिन ये लोग यमुना दर्शन करने गए और साथी में निदीवन का भी दर्शन किया यमुनाजी में इन्होंने अपने लड़ों को और राधों को दोनों को ही सनान भी कराया साम के वक्त इन्हें थोड़ा भूक लगा तो इन्होंने सूचा चलो बाहर चल कर कुछ खाते हैं यही सोच कर ये लोग बाहर आये फिर इन्होंने कुछ खाना भी खाया लेकिन जैसे ही ये मंदिर दर्शन करने गए उन्होंने देखा संडे का दिन था लेकिन मंदिर में इतना भीर था इतना भीर था कि ये लोग ठीक से खड़े भी नहीं हो पा रहे थे इनको डर था इस भीर में कहीं राधो और लड़ू गिरना जाए यही सोच कर दोनों पती पतनी ने टोकडी को अच्छे से समाला और मंदिर से वापस आ गए उन्होंने कहा चलो आज भीर है कल आ जाएंगे मंदिर दर्शन करनी यही सोच कर यह लोग बासू को लेने एक सौप में आ गए वहाँ पर उन हमें दे دो। बासू को वहां से लेने के बाद उन्होंने बासू के लिए सिंगार पोशाक जो भी लगता है सब कुछ खड़ीदा। उन्हें एक सिंगा सन भी वहांपर पसंद आया लेकिन सिंगा सन का रेट बहुत जदा था। उन्होंने बार बार दुकानदार से कहा अगर इसका थोड़ा दाम आप कम करोगे तो सायद हम इसे ले पाएंगे लेकिन दुकानदार मानने वाला ही नहीं था तब बीना जी ने दुकानदार से कहा देखो भया अगर सिंगासन का दाम आप कम कर सकते हो तो हम यहाँ पास में ही एक होटल में हैं यहाँ पर आप हमें सिंगासन दे कर जाना यह कहकर बीना जी वहाँ से बासु को और उसका जो सारा सामगड़ी उन्होंने ड्रेस वगेरा ख रहना है बहुत जोर-जोर से रो रहा है और उस बच्चे की मम्मा बहुत जादा कोशिश कर रही है अपने बच्चे को चुपाने के लिए लेकिन बच्चा जैसे चुप ही नहीं रहा था तो बीना जी ने कहा मुझे दे दो मैं समाल लेती हूँ आप नहीं समाल पाओगे और यही बात कहकर बीना जी का नीन्द तूट गया. फिर उन्होंने बाशू को देखा, तो उन्होंने देखा बाशू के बदन में भी कोई कपड़ा नहीं है. लेकिन उनके पास कोई टोकड़ी ना होने के कारण, उन्होंने बासु को पैकेट से मतलब पैकिंग से नहीं निकाला उन्होंने सोचा चलो एक दिन की ही तो बात है कल हम रहेंगे परशो घर चले जाएंगे तो बासु को ऐसे ही रहने देते हैं क्योंकि हमारे पास कोई टोकडी भी नहीं है कि हम उस पर उन्हें लेकर जा पाए यही सोच कर उन्होंने बासु को पैकिंग से नहीं निकाला अब नेक्स्ट दिन 12 मार्च 2021 की बात है बीना जी और उनके पती ने तै किया चलो अब घर चलना है इसलिए दोनों मिलकर चले एटियम से पैसा निकालनी क्योंकि होटेल का प्रेमेंट भी उन्हें करना था लेकिन एटियम में जाते ही जैसे ही उन्होंने पैसा निकालने की कोशिस की वैसे उन लोगों का जो एटियम कार्ड था वो एटियम में ही फज गया और एटियम तभी खराब हो गया बीना जी ने हमसे कहा ATM का जो गार्ड था वो बहुत अच्छा था उसने बहुत कोशिश किया ATM को निकालने के लिए लेकिन बहुत कोशिश के बाद भी ATM को नहीं निकाल पाए फिर उस आदमी ने ATM के मैनेजर को फोन किया तो उसने कहा अभी तो ऐसे में ही लॉकडाउन चल रहा है इसलिए ATM को ठीक करने में दो तिन दिन लगी जाएंगी अभी आगरा से ATM ठीक करने जाना थोड़ा सा मुश्किल है मैम दो दिन से पहले कुछ भी नहीं हो सकता ये सब देखकर बीना जी और उनके पती बहुत ही घबरा गये थे क्योंकि उन्हें वापस भी जाना था तो वो लोग सोचे कि अब क्या करे तो बीना जी के पती ने उनसे कहा आप होटल चले जाओ हम यही पर बैठते हैं अगर कुछ काम बन जाए तो लेकिन बीना जी ने कहा होटल जाकर भी हमें मन में सांती नहीं मिलेगा उससे अच्छा यही है कि हम यही पर ही बैठ जाते हैं उन्होंने कहा एक घंटे तक हम वही पर बैठे रहे बहुत से लोग आये उन्होंने पूछा एटियम को क्या हुआ है हमने उन्हें कहा भी हमार ATM फस गया है ये ATM खराब है ये बात सुनकर सब लोग एक-एक करके चले गए लेकिन किसी ने भी हमारी मदद नहीं की ATM के वहाँ पर बैठ कर ही हम सोच रहे थे कि इसका क्या उपाई हो सकता है कैसे हम इस प्रॉब्लेम से निकले तब ही वहाँ पर एक लड़का आया जो सामले का लड़का था और पता नहीं क्यों उसे देख कर हमें बहुत अच्छा लगा और उसके चेहरे से एक तेज भी निकल रहा था हमें देख कर उसने हमारी प्रॉब्लेम पूछी हमने उन्हें बताया हमारा ATM फस गया है और ये ATM भी खराब हो गया है लेकिन हम अपने ATM काट को निकाल नहीं पा रहे हैं तब उस लड़के ने मुस्कुराते हुए कहा क्या हम आपकी मदद कर सकते हैं क्या हम आपका ATM निकाल कर दे ये बात सुनते ही बीना जी और उनके पती को बहुत आनंद आया उन्होंने कहा क्यों नहीं बेटा कबसे हम यहाँ पर वेट कर रहे हैं लेकिन किसी ने भी हमारी म खराब है हम किसी के उपर भी ऐसे ही बिस्वास नहीं कर सकते लेकिन इसके अलाबा उनके पास कोई चारा भी नहीं था तो उन्होंने कहा ठीक है बेटा आप थोड़ा सा कोशिश कर लो उस लड़के ने थोड़ा सा कोशिश किया लेकिन कार्ड बाहर नहीं आया तो उसने कह अगर एक प्लस होता तो बहुत अच्छा होता हम अभी कार्ड को निकाल देते तो हमारे पती जल्दी से होटल गए और वहां से एक प्लस लेकर आये और जैसे ही उसके हाथ में दिया उस लड़के ने कार्ड को प्लस से पकड़ा और एक जटके में निकाल दिया ATM का कुछ भी नहीं टूटा, कुछ भी खराब भी नहीं हुआ सबसे आर्षचर्जे वाली बात जो उन्होंने कही उन्होंने जब उस लड़के को थैंक्यू कहा तो उन्होंने कहा ये थैंक्यू कहनी की क्या बात है सब कुछ उनी के इच्छा से ही होता है और उन्ही के इच्छा से हम यहां पर आए हैं बीना जी ने कहा उसके मूँ से ये बात सुनकर हमें बहुत अच्छा लगा लगा जैसे की ठाकुर जी ने ही इसे हमारे लिए भेजा था और इसने हमारा मदद किया ATM कार्ड को हमारे हातों में देकर ही लड़का कहीं जैसे चला गया फिर बीना जी ने कहा उस लड़के को हमने बहुत ढूंडा लेकिन वो हमें कहीं भी नहीं दिखा इसके बाद भी हमारे लड़ो गोपाल जी के बहुत से ऐसे चमतकार है जो हमने अनुभब किया है लेकिन हमारे जीवन में ये चमतकार सबसे बड़ा था जो की उस लड़के ने हमसे कहा था कि ठाकुर जी की इच्छा से ही हम आपके पास आये हैं इतना बड़ा चमतकार तो बस ठाकुर जी ही कर सकते हैं वही अपना लीला दिखा सकते हैं इसलिए हमने सोचा ये बात आप सब तक पहुँचाए और सब को ठाकूर जी की कृपा के बारे में पता चली। उसके बाद बीना जी और उनके पती होटल वापस आ गये। होटल आते ही उन्होंने देखा जो सिंहासन उन्होंने बासू के लिए पसंद किया था। वो उसी सिंहासन को हाथ में लेकर दुकानदार खड़े हैं और बीना जी के कहे हुए प्राइज में ही दुकानदार ने सिंहासन बीना जी को दे दिया। बीना जी आपको बहुत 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 धन्यवाद की आपने हमारे साथ इतना सुन्दर भगवान का एक लीला कथा सेयर किया बीना जी ने हमसे और भी बहुत कुछ कहा लड़ू गोपाल जी को जब उन्होंने प्रतिस्ठा किया था तभी से उन्होंने भेज खाना शुरू किया था लेकिन उनके पती को थोड़ा प्राब्लेम था जो वो भेज खाना नहीं खा पा रहे थे लेकिन बासु के आने के बाद हमारे पती बिलकुल बदल गये और हमारा पूरा का पूरा पडिवार जैसे खुसी से जूम उठा और सब लोग भक्त बन गये बीना जी ने और भी बहुत कुछ कहा मेरा बेटा यर फोर्स में काम करता है इसलिए उसे हमेशा ही बाहर रहना पड़ता है मेरी बेटी का बहुत एक अच्छे से घर पर साधी हो चुका है और उनके ससुराल वाले बहुत अच्छे हैं और हमारी बेटी बहुत खुशी- बच्चे को लेकर कैसे हमारा दिन चला जाता है कभी पता ही नहीं चलता लेकिन और भी एक बात है पूरा घर खाली होने के बाद भी हमें कभी ऐसा नहीं लगता कि पूरा घर खाली है क्योंकि बच्चे की किलकारिया घर पर गूजती ही रहती है अगर कोई भी हमसे पूछता ह कि आप अकेले घर पर रहते हो तो हम उन्हें खुशी-खुशी कहते हैं नहीं नहीं हम अकेले थोरी ना है हमारी बेटी दो बेटे और हम चारों मिलकर बहुत मज़र करते हैं पूरा-पूरा दिन सची कहते हैं सब लोग भकत के बस में है भगवान अगर भकत अपने भगवान से इतना प्रेम करेंगे इतना लाट लड़ाएंगे तो प्रभु कैसे अपने भकत से दूर रह पाएंगे आसा है बीना जी के जीवन का ये घटना आप सब को बहुत अच्छा लगा होगा अब हमें बताईए बीना जी के जीवन का ये अनुभव आप सब को कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो दिल को कहीं भी छुआ हो तो हमारे इस वीडियो को ज़ादा से ज़ादा सेयर कर दीजिए ताकि सब को ये लीला सुनने का मौका मिले क्योंकि हम भक्त है और भक्त का य प्रेस कर दीजिए नया नया वीडियो देखने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही अपने गोपू के साथ अपने फैमली के साथ हसते रहे खेलते रहे हरे क्रेश्णा रादे रादे थैंकी फर वाचिंग